दो कहां दलित ने बम फोड़ा है?
मैक्सिमम विक्टिम इसके अंदर मुसलमान, दलित और हमारा आदिवासी भाई है।
मुझे एक उदाहरण दो कहां दलित ने बम फोड़ा है, कहां आदिवासी ने आतंकवादी घटना को अंजाम दिया है। आप बार बार आतंकवादी बोल रहे हो दलितों को और आदिवासियों को।
अरे आप लोगों तो अर्बन नक्सल बना देते हो आपके आगे।
आप आप नो, कोई दलित आतंकवादी, दलित कभी आतंकवादी हो ही नहीं सकता है।
अरे अगर बीजेपी के अगेंस्ट बोला तो एंटी नेशनल, इनके सपोर्ट में बोला तो अर्बन नक्सल करूं तो क्या करूं मैं?
आप मुझे एक उदाहरण दो कहां दलित ने जाके बम फोड़ा है, कहां दलित ने जाके आतंकवादी हमला किया है, कहां दलित ने अल्लाहू अकबर बोल के किसी को मार दिया है?
अरे आपने क्यों, अरे साहब आज भी आपने
बताओ मुझे एक उदाहरण दो। न आप मुझे, आपने कहा दलितों के ऊपर UAPA लग रहा है, दलितों को आतंकवाद में, आतंकवाद के अंतर्गत गिरफ्तारी की जा रही है।
सुनिए सर, सुनिए, आज भी भीमा कोरेगांव वायलेंस के अंदर आपने कितने बेगुनाह बेकसूर लोगों को ये UAPA के कानून के तहत अरेस्ट किया है।
मैं बता रहा हूं कौन से दलित को अभी तक आतंकवाद में गिरफ्तार किया गया है? दलित आतंकवादी हो ही नहीं सकता है। दलित आतंकवादी कभी था नहीं कि ना कभी आतंकवादी बनेगा।
सुनिए सर, हाँ अच्छा,
आप क्यों दलित आतंकवादी है, दलित आतंकवादी है बोलने में लगे हैं? क्यों? नहीं, नहीं, दलित आतंकवादी है क्या?
भीमा कोरेगांव में, भीमा कोरेगांव में आज भी काफी लोगों को आपने UAPA के तहत अरेस्ट करके रखा है सर।
आप बताइए, दलित आतंकवादी हो नहीं, आप मुझे बताओ दलित आतंकवादी हो सकता है क्या? आप मुझे बताओ दलित आतंकवादी हो सकता है क्या?
भीमा कोरेगांव का केस भूल गए, इसमें लगा है। सुधा भारद्वाज कौन थी बताइए आप मेरे को।
नहीं नहीं, भीम नहीं, आप दलितों को आतंकवादी बताओगे?
बेचारा एक जन का तो डेथ हो गया।
दलित आतंक, दलित आतंकवादी हो सकता है क्या?
सीनियर, सीनियर सिटीजन को पानी पीने को नहीं दे रहे थे आप स्ट्रॉ।
आप मुझे हां या ना में बताओ ना। हमने किसी दलित को आतंकवादी नहीं कहा और मेरा स्पष्ट मानना है दलित कभी आतंकवादी नहीं हो सकता है।
सुनिए, तो सुधा, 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 सुधा भारद्वाज कौन थी? भीमा कोरेगांव के केस के अंदर आपने जो लोगों को, नहीं, भीमा कोरेगांव के केस में आपने जो लोगों को अरेस्ट करके UAPA का कानून तक लगा के सलाखों के लिए डाल दिया,
इसलिए बार बार आप दलितों को और आदिवासियों को ला करके अब अफजल ने अफजल गुरु के साथ मिलाने की कोशिश ना करें। बार बार
नहीं नहीं देखिए,
वो कौन थे बताइए ना उनके नाम।
आदिवासी और दलितों को लाकर याकूब मेमन से इक्वेट ना करें।
उनके नाम ये कानून का गैर उपयोग करा जा रहा है मुसलमान, दलित और आदिवासी भाई बहनों के ऊपर।
दंगाइयों का तो धर्म ही नहीं होता ना भाई, ना दंगाइयों का ना आतंकियों का। जिन पर ये लगा है UAPA, 102 लोग हैं इसमें, इसमें अब इनका धर्म मैंने तो नहीं ढूंढा भाई, मुझे नहीं पता।
इसका भीमा कोरेगांव एक एग्जाम्पल है। आज भी लोग बिना बेल के सलाखों के पीछे है।
अब इसमें कुछ हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सारे होंगे। आप कह रहे हैं मुसलमानों पर लगा दिया, सौ के सौ मुसलमान थोड़ी ना है वारिस भाई, इसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सारे हैं। दंगाइयों का धर्म थोड़ी ना होता है, ये तो डिजिटल दंगाई है, ये डिजिटल दंगाई है, ठीक है ना।
मैंने, अरे आप, आप, आपका प्रॉब्लम ये आप सुनते नहीं ना अमन भाई, आप सुनते भी है, बोलने दे देते ना आप।
अब मैं एक मिनट, मैं अब मैं हाँ जी,
सुनिए मैंने क्या कहा, मैक्सिमम आरोपी जो ये UAPA कानून के शिकार बने हैं, जो सरकार रैम्पेंटली यूज कर रही है, उसमें मुसलमान है, दलित भाई है, आदिवासी भाई बहन है, उनके खिलाफ ये किया जा रहा है।
तो आप मुझे दंगाइयों में मैक्सिमम मुसलमान कह रहे भी तो गलत है ना। अब आप मुसलमानों को नहीं कह सकते ऐसे मेरे शो में, मैं नहीं सुन सकता भाई। देखिए आज आप मुसलमानों के खिलाफ बोल रहे हैं वारिस भाई, कह रहे हैं मैक्सिमम मुसलमान है दंगाइयों में, गलत है ये, ये बहुत गलत स्टेटमेंट है आपकी।
अरे आप, अरे यूपी के अंदर देख लीजिए ना, यूपी के सलाखों के अंदर जेलों में चालीस प्रतिशत आज भी मुसलमान जेल में है, क्यों?
मैक्सिमम मुसलमान है दंगाइयों में, आप दंगाइयों को मुसलमान से तुलना क्यों कर रहे हैं, गलत है ये। मुसलमानों के खिलाफ थोड़ी ना बोलेंगे, आप बोलेंगे मैं सुन लूंगा, मैं तो दंगाइयों के खिलाफ बोल रहा हूं, मतलब मैक्सिमम मुसलमान है, दंगाई मुसलमान, मुसलमान दंगाई, गलत है ना ये वारिस भाई, ये गलत है।
क्या बोल रहे हो आप? आप बोल क्या रहे हो? आप समझ रहे हो? आप बोल क्या रहे हो? आप बोल क्या रहे हो?
हाँ हाँ मैं सब,
आपको समझ में भी आ रहा है कि अमन भाई आप क्या बोल रहे हो? मैंने कहा मैक्सिमम ये मिसयूज हो रहा है हमारे मुस्लिम भाई बहनों के खिलाफ, दलित भाई बहनों के खिलाफ, आदिवासी भाई बहनों के खिलाफ।
चलिए चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। मैं तस्लीम अहमद रहमानी के पास जा रहा हूं, फिर उसके बाद शहजाद आपके पास, और
इसलिए हम ये UAPA के कायदे के अगेंस्ट में, हम टोटल UAPA के कायदे कानून के अगेंस्ट में है।
ठीक है ठीक है, तस्लीम अहमद रहमानी पहले, उसके बाद शहजाद।
सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा सेडिशन का चार्ज इस तरह से लगाना असंवैधानिक है, सरकार को सोच समझ के लगाना चाहिए, क्योंकि इसमें नॉन बेलेबल ऑफेंस है।
चलिए ठीक, क्या करे क्या करे रहमानी साहब, क्या करना चाहिए? ये जो डिजिटल दंगाई हैं इनको क्या छोड़ देना चाहिए?
काफी लोग इसके अंदर सलाखों के पीछे बंद है जिनको जमानत नहीं मिली।
इनकी एक स्टेटमेंट से रहमानी साहब ये कहा गया मस्जिद जल गई, मस्जिद जला दी गई। आप भी जानते हैं कि एक ऐसी स्टेटमेंट जो है दंगों की आग में घी का काम करती है। बिना इन्वेस्टिगेशन के ये कह देना इनको क्या छोड़ देना चाहिए रहमानी साहब, या UAPA ही इनका इलाज है? तस्लीम अहमद रहमानी।
देखिए, ये जो आपने जो डिजिटल दंगाई का लफ्ज इस्तेमाल किया है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लफ्ज है और इसे नोटिस में रखना चाहिए सब लोगों को, क्योंकि डिजिटल दंगाइयों की तादाद मुल्क में इतनी बढ़ गई है कि वो कहीं भी दंगा करवा देते हैं। कभी प्रोफेट की तस्वीर को गलत डालते हैं और दंगा करवा देते हैं, कभी दुर्गा जी की मूर्ति के पैरों के नीचे कुरान शरीफ रखा हुआ दिखाते हैं और बांग्लादेश में दंगा करवा देते हैं। ये डिजिटल दंगाइयों की तादाद बहुत ज़्यादा है और बहुत बड़े बड़े ऑर्गेनाइज्ड कॉरपोरेट सेक्टर इन डिजिटल दंगाइयों को प्रोत्साहन दे रहे हैं, उनका संरक्षण, उनकी सरपरस्ती कर रहे हैं। तो उनको तो यकीनी तौर पर एक एक डिजिटल दंगाई को सामने लाना चाहिए और जेल के पीछे ठोकना चाहिए, इसमें एकदम दो राय नहीं हो सकती।
बिल्कुल।
लेकिन अमन भाई, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अभी यहां दिल्ली में पिछले तीन दिन के अंदर दो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस त्रिपुरा के ताल्लुक से हुई हैं। मुझे उम्मीद है कि आपके यहां से लोग गए होंगे और उसको कवर किया होगा। तीन डेलीगेशन गए हैं दिल्ली से फिजिकल एग्जामिनेशन के लिए। वहां डिजिटल की बात नहीं कर रहे, वर्चुअल की बात नहीं कर रहे, फिजिकल एग्जामिनेशन के लिए तीन डेलीगेशन गए हैं। उसमें सुप्रीम कोर्ट के सीनियर लॉयर्स भी मौजूद थे, उसमें बड़ी रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशंस के vice president and general secretaries भी मौजूद थे। तो वो सबने आके यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं। उन्होंने डीजीपी के बयान पे, जो ट्विटर बयान पे को पढ़ने के बाद ही गए वहां पर, उसको वेरीफाई करने के लिए गए हैं। जो त्रिपुरा गवर्नमेंट के और स्टेटमेंट आते रहे ट्विटर पे, उनके वेरिफिकेशन के लिए गए। हमने उनको नकारा नहीं, बल्कि जाके देखा कि अगर वो सच बोल रहे हैं तो यहां आके र्यूमर मॉन्गर्स की गर्दन ना, नापी जाए। लेकिन जब वो वहां से यहां वापस आए तो उन्होंने आके जो कुछ कहा वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के कहा। आपको चाहिए था कि आप उसको कवर करके यहां दिखाते। दूसरी बात, 102 लोग आप जो फरमा रहे हैं कि वो दंगाई हैं, यही 102 लोग वो थे, इनमें से अक्सर लोग, आधे के करीब लोग जो फिजिकली वहां गए और देख के आए और आने के बाद यहां उन्होंने रिपोर्ट किया। जो जो लोग गए उनके खिलाफ UAPA लगाए।
क्या रहमानी जी, क्या रहमानी जी, क्या रहमानी जी, क्या रहमानी जी, इनमें से किसी एक ने भी कहा मस्जिद जलाई?
अगर आप उनको दंगाई कहना चाहते हैं तो फिर ये ऑब्जेक्शनेबल है, फिर ये ऑब्जेक्शनेबल है। यस
अच्छा, मस्जिद जलाई।
यस, लॉयर्स का जो डेलीगेशन आया था, लॉयर्स का जो डेलीगेशन चार लॉयर्स का गया था जिनके खिलाफ UAPA का नोटिस है टेंथ नवंबर को रिटर्नेबल, उन्होंने कहा।
रहमानी जी, ये तो आपको समझना चाहिए।
उसके अलावा जमीयत उलमा हिंद का गया, जमीयत उलमा हिंद का डेलीगेशन गया, उसने लौट के बोला
रहमानी जी, ये तो आपको समझना चाहिए कि आपके घर में आग लगी या नहीं लगी है ये आप तय करेंगे, मैं पड़ोसी तो नहीं बताएगा ना। त्रिपुरा के लोग कह रहे हैं, त्रिपुरा के मुसलमान भाई कह रहे हैं, जिन्होंने शिकायत करी है वो एफआईआर में कहीं नहीं लिख रहे हैं मस्जिद जली है।
नहीं जो लोग नहीं नहीं
जो मुसलमान भाई है जिन्होंने शिकायत करी है रहमानी जी, वो भी नहीं, दो दो एफआईआर है, किसी में ज़िक्र नहीं है मस्जिद जली, कहीं नहीं है मस्जिद जलने का ज़िक्र।
नहीं आप नहीं एफ नहीं F I R F I F I R किसी इंडिविजुअल माफ कीजिएगा, मुझे माफ कीजिए, एफआईआर किसी
ठीक है जी,
अमन जी
इंडिविजुअल ने नहीं की है, पुलिस ने रिकॉर्ड की है, पुलिस ने रिकॉर्ड किया है। इसे इस फैक्ट को करेक्ट कर लें काइंडली। पुलिस ने की एफआईआर, इंडिविजुअल्स ने
शहजाद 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 शहजाद
ठीक है।
एफआईआर नहीं नोट करवाई
शहजाद
अमन जी मैं
है।
शहजाद, उसके बाद मैं उसके बाद मैं विनोद बंसल के पास जाऊंगा।
काफी देर से रुका था अपने मौके के लिए, मुझे मुझे हाँ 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 जी।
शहजाद,
अम, अमन जी आपको याद है कि ये पहली बार तो नहीं हो रहा हिंदुओं को टारगेट करने के लिए और इस्लामोफोबिया का नैरेटिव फैलाने के लिए नागरिकता कानून के तहत मुसलमानों की नागरिकता छिन जाएगी, ये भी एक झूठ फैलाया गया। आपको याद होगा एक व्यक्ति यहाँ पे जो बैठे हैं उनके सदर ने कहा था कि लोनी घटना में हिंदुत्व बिगेट्स ने बूढ़े आदमी को जय श्री राम बुलवाया था, उस विषय का क्या हुआ आप और मैं जानते हैं। उन्होंने फिर आकर कभी कहा इस्लामिस्ट बिगेट्स ने भी मारा था उस बूढ़े व्यक्ति को? नहीं कहा था। और कौन उपदेश दे रहा है सांप्रदायिकता पर? वो लोग जो कि 15 मिनट पुलिस हटाना चाहते हैं। छोड़ दीजिए। UAPA का कानून 2008-9 में पहली बार सख्त किया गया, उस समय कौन से सदर और कौन सी पार्टी यूपीए के साथ थी और क्यों उन्होंने यूपीए को तब छोड़ा नहीं? अगर UAPA के गलत इस्तेमाल पर इनका इतना ही दिल धड़कता है तो पंजाब में सबसे ज्यादा UAPA कानून लगा है एक व्यक्ति पर जो कि सिख समुदाय से ही है, उस पर इसलिए लग गया क्योंकि उसने सिगरेट पी। सोचिए UAPA कानून के बारे में बोलने वाले लोग इस विषय पर वहां पर सौ-सौ लोगों पर लग गए पंजाब में UAPA कानून। तो अगर आपकी सच में अभिव्यक्ति की आजादी को लेकर बातें हैं तो आपने पंजाब के विषय पर कभी क्यों नहीं बोला है? दरअसल मैं आपको बताता हूं, ये केवल बहाना है, हिंदुओं को पर निशाना है और इस्लामोफोबिया फैलाना है कि देश में मुसलमानों का जीना हराम हो चुका है। ये नैरेटिव बनाने के लिए कभी नागरिकता छिन गई, कभी मस्जिद जल गई।
और दोनों में तुलना भी ये भी है, उस वक्त भी प्रधानमंत्री नरेंद्र ट्रंप साहब विदेशी मेहमान भारत दौरे पर थे, इस वक्त भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विदेश दौरे पर थे।
मेरा ख्याल है कहीं से दबाव आ गया। अमन मुझे लग रहा है कि अमन मुझे लग रहा है कि त्रिपुरा को लेके त्रिपुरा को लेके दबाव ज्यादा पड़ रहा है शायद,
तुलना तो खैर ठीक है। आप, आप विनोद बंसल साहब आप बोलिए, फिर रहमानी जी मैं आ रहा हूं। रहमानी जी बीच में नहीं बोलते ना सर, आपको पूरा मौका दिया मैंने, एक एक करके बोलेंगे, आसान अच्छी डिबेट हो पाएगी, ठीक है ना।
ज्यादा।
बोलिए आप विनोद बंसल जी, आप बोलिए, क्योंकि ये प्रोसेशन VHP का था, ये आंदोलन बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ जो उसके विरोध में शायद साढ़े तीन हजार के करीब जो ये हाईकोर्ट के ऑर्डर में है, आप लोग सड़कों पर उतरे थे, फिर ये सब हिंसा हुआ, क्या हुआ था अगर आप बता पाए?